नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल amazingeducationnews में। दोस्तों, अनुदेशकों से ही संबंधित कुछ खबर निकल के आ रही है। जैसा कि आप सभी को पता है कि मई के महीने में अनुदेशकों की संविदा समाप्त हो जाती है। जून के महीने से ही इसको पूरा प्रोसेस किया जाता है और जुलाई में एक बार फिर से 11 महीने की संविदा रिन्यू हो जाती है, यानी कि जुलाई से फिर से एक बार अनुदेशक अपनी नौकरी पर वापस आ जाते हैं। लेकिन जैसा कि इस समय कोविड की सिचुएशन चल रही है, विद्यालय बंद हैं, सभी कार्य बंद हैं, ऐसे में अनुदेशकों के सामने एक बड़ा सवाल बन गया है कि अनुदेशकों का नवीकरण किस तरीके से होगा, क्योंकि अगर नवीकरण नहीं होता है और इसमें देरी हो जाती है तो अनुदेशकों के सामने एक विकट परिस्थिति खड़ी हो जाएगी, क्योंकि अनुदेशकों को वैसे भी जून के महीने का मानदेय नहीं मिलता है, क्योंकि उनकी संविदा मई में ही समाप्त हो जाती है। और ऐसे में अगर जुलाई से पहले ही इस चीज को पूरा नहीं किया गया और उनकी सैलरी देर से आई, यानी कि मानदेय अगर देर से आया, तो अनुदेशकों के सामने परिस्थिति और भी ज्यादा विकट हो जाएँगी, क्योंकि जून के महीने में ऑलरेडी मानदेय ना मिलना और उसके बाद एक दो महीने तक और मानदेय ना आना, ये स्थिति विकराल हो जाएगी। ऐसे में अनुदेशक संघ, उच्च प्राथमिक अनुदेशक शिक्षक वेलफेयर एसोसिएशन के द्वारा एक मांग की गई है कि अनुदेशकों का नवीकरण इस बार स्वतः नवीकरण होना चाहिए, ताकि अनुदेशकों को नवीकरण में कोई भी दिक्कत का सामना ना करना पड़े। इसके साथ साथ उन्होंने और भी कुछ मांग की है जो अभी मैं आपको पूरा दिखाऊंगा, लेकिन इससे पहले मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लें और इस वीडियो को भी लाइक शेयर कर दें। तो दोस्तों, जैसा कि मैं आपको बता रहा हूं कि अनुदेशकों के नवीकरण से संबंधित ही इस बार समस्या उत्पन्न हो सकती है, क्योंकि विद्यालय कार्य इस समय बंद चल रहे हैं और अनुदेशक भी विद्यालय, कोई भी जना विद्यालय नहीं जा रहा है, तो ऐसे में नवीकरण की प्रक्रिया किस तरीके से पूरी होती है ये एक सवाल बन गया है। और उसके साथ साथ अनुदेशकों के सामने एक और विकराल समस्या आती है, वो है सौ बच्चों की बाध्यता, यानी कि जिन विद्यालयों में सौ बच्चों से कम हो जाते हैं वहां पे अनुदेशकों का नवीकरण काफी हद तक रुक जाता है और काफी मशक्कत करने के बाद इसे फिर से चालू करवाया जाता है। लेकिन इस बार क्योंकि विद्यालय खुले ही नहीं है तो विद्यालय में बच्चों की संख्या बढ़ाना अनुदेशकों के हाथ में नहीं था, यानी कि अनुदेशक कितना भी प्रयास कर लेते विद्यालय में बच्चों की संख्या को इस बार वो नहीं बढ़ा सकते थे। तो ऐसे में स्थिति अब ये आ गई है कि अनु-, अनुदेशकों का जो नवीकरण है वो किस बेसिस पे किया जाएगा और अनुदेशकों का नवीकरण की प्रक्रिया किस तरीके से की जाएगी इस कोविड की सिचुएशन में। तो इसी सब चीजों को देखते हुए उच्च प्राथमिक अनुदेशक शिक्षक वेलफेयर एसोसिएशन ने कोविड नाइन्टीन को ही देखते हुए सत्र दो हज़ार इक्कीस बाईस में अनुदेशकों के नवीकरण को स्वतः नवीकरण करने की मांग जो है वो सामने रखी हुई है। अभी मैं आपको एक पूरा पत्र दिखाता हूं जिसमें ये मांग पूरी रखी गई है। आइए हम पहले इसको देख लेते हैं कि इसमें क्या लिखा हुआ है। देखिए, सबसे ऊपर से ही देखते हैं, सेवा में माननीय मुख्यमंत्री Lucknow Uttar Pradesh, junior high school में कार्यरत अनुदेशकों की समस्या निस्तारण के संबंध में विनम्र अनुरोध है के साथ अवगत कराना है कि प्रदेश के पंचायत चुनाव में Basic Siksha विभाग में कार्यरत समस्त अनुदेशकों की ड्यूटी लगाई गई थी, जिसके चलते चुनाव ड्यूटी के उपरांत कई अनुदेशक कई जनपदों में अनुदेशक संक्रमित होकर असमय मृत्यु हो गई। मृतक अनुदेशकों के परिवारजन बेसहारा हो चुके हैं। महोदय, ऐसी स्थिति में अनुदेशक संगठन आपसे पुरजोर मांग करता है कि पंचायत चुनाव में प्रशिक्षण से लेकर निर्वाचन ड्यूटी तक जो भी अनुदेशक संक्रमित होकर दिव्यांग हुए हैं उनके परिवारों को सरकार कम से कम एक सरकारी नौकरी के साथ साथ चुनाव आयोग द्वारा निर्धारित 30 लाख रुपए की आर्थिक सहायता तत्काल दी जाए। महोदय, अभी हाल में ही जनपद में अनुदेशकों की ड्यूटी कोविड 19 के कंट्रोल रूम में भी लगाई गई है। इसके संबंध में आपसे निवेदन ये है कि किसी भी अनुदेशक के साथ कोई दुर्घटना होती है तो उसके परिवारजन को 50 लाख की आर्थिक सहायता के साथ साथ सरकारी नौकरी दी जाए, जिससे उनके परिवारजनों का जीवन उपार्जन हो सके। सादर अवगत कराना है कि कोविड 19 को देखते हुए सत्र 2021-22 में जूनियर हाई स्कूल में कार्यरत अनुदेशकों का नवीकरण स्वतः नवीकरण करने के आदेश जारी करने की मांग की जा रही है। और इसी में आप देखिए कि 2020-21 लिखा हुआ है, तो यहाँ पे आपको कंफ्यूज नहीं होना है। 2020-21 से यहाँ पे मतलब है कि जो इस सत्र में अनुदेशक कार्य कर रहे हैं, यानी कि ये जो नवीकरण है वो 21-22 का कराना है। अब देखिए, इस जिसमें अनुदेशकों का नवीकरण में आ रही समस्याओं से जूझना ना पड़े। साथ ही आपसे विनम्र निवेदन है कि अनुदेशक हर आपदा के साथ खड़े हुए हैं। ऐसी स्थिति परिस्थिति को देखते हुए महोदय आपसे संगठन निवेदन करता है कि इस महंगाई के समय में सात हजार रुपए मानदेय में जीवन अपना कर पाना असंभव है। अतः श्रीमान जी से निवेदन है कि अनुदेशक पद को स्थायी करते हुए प्रशिक्षित वेतनमान देने की कृपा करें। तो ये पूरी एक मांग जो है वो बिल्कुल सही मांग है। पहली जो मांग कोविड नाइन्टीन से संबंधित है, जिस तरीके से पंचायत चुनाव में ड्यूटी करने के बाद हमने अपने बहुत सारे साथियों को खो दिया है, अब उनके परिवार के सामने ये एक विकट समस्या खड़ी हो गई है कि वो अपने परिवार को किस तरीके से चलाएं, क्योंकि उनके परिवार को चलाने वाला मेन सदस्य अब नहीं रहा है। तो ऐसे में आ, सरकार को जो है एक बड़ी सहायता, एक बड़ी आर्थिक सहायता जो है उन्हें मुहैया करानी चाहिए। साथ ही साथ में योग्यता के आधार पर एक नौकरी जो है वो भी उनके किसी परिवारजन को देनी चाहिए। इसके साथ साथ अभी जैसा कि आप सभी को पता है कि कोविड नाइन्टीन कंट्रोल रूम में भी अनुदेशकों की ड्यूटी लगी है और उसमें भी संक्रमित होने का काफी खतरा उनके सामने मंडरा रहा है। तो ऐसे में अगर कोई अनुदेशक इस चीज से जूझता है, यानी कि वो संक्रमित हो जाता है और उसकी असमय मृत्यु हो जाती है, तो ऐसे में भी एक सहायता उनको मुहैया करानी चाहिए और साथ में एक सरकारी नौकरी जो है वो भी उनके परिवार में से किसी सदस्य को उनकी योग्यता के आधार पर देनी चाहिए। अब इसके साथ साथ जो दूसरी सबसे बड़ी समस्या अनुदेशकों के सामने आने वाली है, समस्त अनुदेशकों के सामने आने वाली है, वो ये है कि दो हजार सत्र दो हजार इक्कीस बाईस में अनुदेशकों का नवीकरण किस तरीके से होगा। तो यही समस्या को देखते हुए कि अनुदेशकों का नवीकरण इस बार जो है वो स्वतः नवीकरण होना चाहिए, कि यानी कि अनुदेशकों को किसी भी तरीके की प्रक्रिया का सामना नहीं करना चाहिए, क्योंकि अगर ऐसा होता है तो जून के महीने में अपना मानदेय ना पाने वाले अनुदेशकों के सामने एक विकट समस्या सामने आ जाएगी। इसके साथ साथ एक मांग ये भी की गई है कि ये महंगाई का दौर जो है वो लगातार बढ़ता चला जा रहा है और सात हजार रुपए में अपना जीवन चला पाना किसी भी अनुदेशक के बस की बात नहीं है। अगर हम सत्रह हजार मानदेय की बात करें तो उसका जो केस है वो कोर्ट में चल रहा है और कोर्ट की इस समय सारी कार्रवाई जो है वो स्थगित है, बाध्य है और इस चक्कर में उस चीज को लेकर कोई भी कार्रवाई नहीं हो सकती है। तो ऐसे में वहां से सत्रह हजार मानदेय मिल पाना पॉसिबल नहीं है और इसको ही देखते हुए अनुदेशकों को पद को जो है वो स्थायी करना चाहिए, क्योंकि अनुदेशक हर तरीके से हर आपदा में और हर तरीके की ड्यूटी में एक साथ खड़े रहते हैं। साथ ही साथ विद्यालय में अपने सब्जेक्ट के साथ साथ दूसरे सारे सब्जेक्ट जो है वो पढ़ाते हैं, अपने घर से सत्तर सत्तर अस्सी अस्सी किलोमीटर दूर विद्यालय जाते हैं और इतना सब करना जो है वो सात हजार रुपए में पॉसिबल नहीं हो पा रहा है। इसीलिए अनुदेशक पद को उनकी ड्यूटी और उनके एक्सपीरियंस के हिसाब से अब स्थायी कर देना चाहिए और उन्हें एक प्रशिक्षित वेतनमान जो है वो सरकार को जल्द से जल्द देना चाहिए, ताकि अनुदेशक भी जो है वो अपने परिवार का बहुत अच्छे से भरण पोषण कर सकें। इसके साथ साथ मैंने जिस तरीके से आपको बताया था कि ट्विटर पर भी लगातार अनुदेशकों के द्वारा शांतिपूर्ण तरीके से एक धरना प्रदर्शन किया जा रहा है, लेकिन इसमें अनुदेशकों का प्रतिभाग काफी शून्य नजर आया, मतलब बहुत ही कम लोगों ने इस चीज को दोहराया। तो मैं यहाँ पर आपसे फिर से रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज आप इस चीज को फॉलो करें और शांतिपूर्ण तरीके से अपनी परेशानियों को और अपनी मांग को सबके सामने रखें, ताकि सभी को ये पता चल सके कि अनुदेशक इस समय कितनी विकराल परिस्थितियों से गुजर रहे हैं। सात हजार रुपए मानदेय में अपना जीवन चला रहे हैं, अपने परिवार को का भरण पोषण कर रहे हैं। साथ में अगर परिवार में कोई बीमार हो जाता है तो ऐसे में सात हजार रुपए में, मात्र सात हजार रुपए में अपने परिवार का इलाज करा पाना, अपने परिवारजनों को सुखी रख पाना उनके लिए किसी भी तरीके से संभव नहीं है। उन्हीं के लिए नहीं बल्कि कोई भी जना मात्र सात हजार रुपए में अपने परिवार को नहीं चला सकता है। तो इन्हीं सब बातों को देखते हुए सरकार को बहुत जल्द अनुदेशक को के मानदेय के बारे में सोचना चाहिए, उनके पद को स्थायी करना चाहिए और उन्हें एक प्रशिक्षित वेतनमान जो है वो जल्द से जल्द देना चाहिए। तो ये जो पूरी मांग की गई है ये बिल्कुल जायज है। साथ ही जो सबसे बड़ी मांग है वो नवीकरण को लेकर ही है कि अनुदेशकों का नवीकरण जो है वो स्वतः नवीकरण इस बार करना चाहिए। इससे संबंधित और जो भी अपडेट निकल के आएगी वो लगातार मैं अपने चैनल पे आपको दिखाता रहूंगा, इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें और इस वीडियो को भी लाइक शेयर कर दें। जय हिंद।